अब दोस्तों आज फिर से एक नया Unboxing के लिएक के आया हूं इसका जो है डिमांड बहुत ज्यादा है बहुत अच्छा मॉडल है इसका मैं आज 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 आपको आगो काउंगा और साथ में इसका जो है पूरा डिऽक्तिय। बताने के सथ मैं अप इसे क्या क्या यूज करसको क्या क Вас यह क्यूंझे को साथे चीश मैं आपको इस तो यह जो है इसकी डिस्प्ले की क्वाल्टी होती है जो डिस्प्ली होती है काफी बड़ा आता है इसके वज़े से लोग इसको काफी जादा पसंद करते हैं कर एक साइड में एक जगह ऑफिस या होम रख दो तो यूज़ करने पर भी बहुत अच्छा लगता है और अगर य जब अधितम प्रीमियूम लुक दिख रहां है जैसे मैक को गर आता है उस तरह से और यहां पर इस देखे स्टर कैमरा दिया हुआ है और इसके जो पॉर्ट होते हैं वो सब सारे का सारे बैक साइड में आते हैं अच्छी लिए पोर्ड यहांस केबल पावर को गेबल सारे क करना रहता है यह से ऐ डिवीड का उप्सवने और इसके एक लग ICE करना क Elle कुर्खाने लगतने में लग fato जो है तो आपको जो है कंपनी में कॉल करना लगवा सकते हो मैंकिमिम कोशिस करना के कामपनी लग था यादा रहता है इसके जो वेंटिलेशन के लिए दिया हुआ है उपर साइड में देखा दिया हुआ है नीचे साइड में रहता है वेंटिलेशन यहां पर देखें नीचे साइड में यह है उपर भी है स्पीकर है यह तो यहां पर आपको जो है नीचे दो स्पीकर और अप्शन है कि यह जो इसकी स्रीन साइज होती है। यह 24 इंच की होती है। 26 इंच की भी यह आती है। यहां भी देखे की बूर्ड भूइड कलर। का है और कीबूर्ड में अलडि कंपनी के तरफ से ही रबर लगाके दिया हुआ है। यह माउस है इसमें आपको जैसे वाटर होगारा या चाय होगारा जैसे गलती से कुछ गिर जाता है तो वह कीबोड की अंदर नहीं जाएगा आपका कीबोड जो है पुरा सेफ रहेगा यहां पर देखें यह माउस को जब आप ओपन करेंगे तो यह डोंगल आता है उसके अंदर और वहां पर बैटरी क अप्सटन रहता है यह सेल का ओध जो है गूंबना ने जाएगर आपका कीबोड भी काम नहीं करेंगा माउस भी काम नहीं करेंगा किक्लि दोनों ऑप्सटन जो हमाउस एक में ही दिया रहता है तो यहां पर दिखें यह हो गया पावर केबल और यह हो गया उसका जो है डश तो दोस्तों माौस और कीबोर होता है माौस कीबोर का यहां पर देखे Loris और माउस्ट केबोर का उसका दया है मैंगल बहुत से से मुझे हगे वोन मुझे करते हैं तो एक जरह क्वेas नहीं होता जल्दी आपको सवय करना पड़ेगा उनसे से बात करनी पड़ेगी एंगर कुछ ऑप्सन बताते हैं तो ठीक है नई तो यह है इसका कोई ऑप्सण नहीं है यह नहीं हो पाता है जल्दी क्योंकि इसका जो कीबूर्ड में जो उन्होंने सरकीट लगा करते हैं वह जो है इसी डॉंगल से मला तो बात अलग है यहां पर देखे पावर आप्सन का यहां पर दिया हुआ है और इसका मैं सेटप फटाफ आपको करके दिखा देता हूँ इससे मैंने इसके पहले भी वीडियो कई वीडियो में डाला हुआ है कि आपका चाहे लेप्टॉप हो चाहे डेक्सटॉप हो उसको आप फ़र्श टाइम इस तर प्रॉफ यूजर नहीं भी ज schlecht करना है यहां पूरा डिटीयर लालना हो यहां जल्फा है बूर्स पर प्रिश्यटा माना पड़ें अपर देखे यह ओन हो इसमें भी आपको जो है Bluetooth मिल जाता है Wi-Fi मिल जाता है इसमें आपको Microsoft Defender का जो है Antivirus मिल जाता है Microsoft Defender Security रहता है जो बेंडियों को defend करता है यहाँ पर देखे यह AMD Ryzen 3 है 325 Euro U with Red-on Graphic यहाँ पर देखे 2 core 4 thread दिया हुआ है और clock speed भी आप यहाँ पर देखे clock speed भी ठीक है AMD Graphic में Ryzen 3 में इतनी आता है 8GB जो है RAM इसमें दिया हुआ है और इसमें RAM अगर अगर अपग्रेड करना है आप यहाँ देखे 2 slot है दोनों में 4GB प्लस 4GB लगाया हुआ है तो इसमें मैं आपको आगे बता दूँगा जो है इसमें RAM अगर आपको अपग्रेड करना है कि तो कर सकते कि नहीं आपर देखें इंटल का 512GB का इसमें SSD दिया हुआ SSD तो आप इसमें её लगा हो इसमें चाहे आपардis होगर लगा कि इसको अपग्रेड कर सकते हो इसमें यह जो है उप्सन दिया रहता है क्योंकि इसका डेक्स्टॉप के पीछ बैक साइड में काफी अच्छा स्पेस रहता है और इसमें नॉर्मली एम्ड का ग्राफिक मिलता है तो दोस्तों इसमें आप जिससे होम यूज ऑफिस यूज वाड एक्सल पॉर्पॉइंट टे इसमें टाइम में बूत होता है यह दके 5 सेट में बूत हो गया तिस पीड बीकाफी अच्छा दे रहा है इसका और यह सब मिला के डेक्सटॉप काफी अच्छा है लूक काफी अच्छा है इसका और इसक्रीन की क्वालिटी की वीडियो प्लेकर कि आपको दिखा रहा हूं स्क्राइब्सक्राइब और वाजार में एक डृण से में दिया हुआ है यह आपको में बता देता हूं कि इसमें आप जो है आप देखिए राम आप?! इसमें कमएक तक्लंतर का डिया हुआ है यह नौर वाइड यह इसका UN 16 GB तक यहां पर तरीके से दिखा रहा है अप्ग्रेट कर सकते हो अगर आप यहां पर देखिए SSD 512 GB का है और दूसरा मॉडल भी यहां पर दिया हुआ है SSD भी आप यहां पर अब टूवन टीबी तक लेकर जा सकते हो चाहे SSD लगाओ चाहे SSD लगाओ इसमें आप अब अब ग्रेट कर सकते हो कोई इस्व नहीं है तो यहां पर लेनों के साइड भी प्रॉफर डीटेल दिखता है कितना वारंडी है और कितना यहां पर आपको जो है रहें है कितना अब ग करेंगे तो मैं आपको डीटेल बता दूगा तो अगर इसमें कुछ भी आपका क्वरीज है कुछ भी रिक्वार्मेंट है मुझे करना में रिप्लाइज जरूर दूँगा यहां पर देखें इसका मॉडल लंबर से सर्च कर सकते हो दोस्तों इसी जरह से में लेट्टॉप